पत्रकार के घर में अपराधियों ने की आग लगाने की कोशिश, बाल बाल बचा पूरा परिवार, समय रहते आग पर पाया काबू। पीड़ित पत्रकार ने कहा, पूरे परिवार को जिंदा जलाकर मारने की थी साजिश। पुलिस को तत्काल पीड़ित पत्रकार ने दी सूचना। दरभंगा में जबरन जमीनी विवाद में दो लोगों को जिंदा जलाकर मारने की घटना को अभी लोग भूले भी नहीं कि ऐसे ही घटना को दोहराने की कोशिश कुछ अपराधियों ने की और एक पत्रकार के घर को आग लगाने का प्रयास किया गया। अच्छी बात यह रही कि आग को तुरंत घर वालों ने देख लिया और समय रहते आग पर काबू पा लिया गया। पूरा मामला दरभंगा जिले के मिश्रटोला मोहल्ले की है, जहां कुछ अपराधी ने आधी रात के बाहर से एक बजे के बीच अंधेरे में करीब एक बजे एक दैनिक अखबार के पत्रकार राजेश कुमार नीरज के घर में लगे लकड़ी के दरवाजे पर पेट्रोल छिड़क कर आग लगाकर रफू चक्कर हो गया। लेकिन संयोग ही था कि जब अपराधियों ने आग लगाई तभी घर के अंदर पत्रकार की बूढ़ी मां की नजर आग पर गई। उन्होंने तत्काल घर वालों को जगाया और आग पर पानी मार तुरंत काबू पाया। अब पूरे परिवार को इसमें कोई बड़ी साजिश दिखाई दे रही है। साथ ही पूरे परिवार को जिंदा जलाकर मारने का भी शक जताया गया। घर में बैठी पत्रकार की बूढ़ी मां मुन्नी मिश्रा ने बताया कि बीती रात घर के सभी लोग अपने अपने कमरे में सोने चले गए और वह खुद खाना खा रही थी। तभी घर के दरवाजे में अचानक आग लगा देख हैरान और परेशान हो गई। तुरंत हो हल्ला मचाया और तत्काल किसी तरह पानी मारकर आग पर काबू पाया गया। लेकिन उन्होंने यह भी कहा कि आग थोड़ा देर और रुक जाता तो बगल में पार्क किया गया दो दो बाइक आग की चपेट में आ जाता और ठीक बाइक के बगल में कई गैस सिलेंडर भरे पड़े थे, उसमें भी आग लग जाता। ऐसी परिस्थिति में घर के किसी लोगों का बचना नामुमकिन था। उन्होंने साफ शब्दों में बताया कि जिसने भी इस घटना को अंजाम दिया उसका साफ यह मकसद था कि पूरे परिवार को जिंदा जलाकर मार देना। ऐसे में उन्होंने पुलिस से अपराधियों की तुरंत गिरफ्तारी की मांग की है। वहीं घटना के पीड़ित सा बड़ी अखबार के क्राइम रिपोर्टर राकेश कुमार नीरज ने भी बताया कि अपराधियों की मंशा पूरे परिवार को जिंदा जलाकर मारने की दिखाई देती है। उन्होंने बताया कि इससे पहले भी ऐसी घटना हो चुकी है। इसके अलावा कुछ वर्ष पहले एक अलग मामले में जांच कर रही पुलिस को जब यह पता चला कि इनके जान के ऊपर खतरा है तो तब पुलिस ने इन्हें सुरक्षा गार्ड की उपलब्धता करवाई थी। इधर पुलिस देर रात ही सूचना मिलने पर मौके पर पहुंच जांच की, लेकिन तत्काल पुलिस किसी निष्कर्ष पर अब तक नहीं पहुंची है, न ही किसी की इस मामले में अब तक गिरफ्तारी हुई है। पुलिस सुबह आने की बात कह निकल गई, लेकिन दोबारा घटनास्थल पर जाकर किसी प्रकार की कोई कानूनी कार्रवाई भी नहीं की है।
ये जो है ना नीरज चले आए पौने बारह में, ये आके ऊपर चला गया सोने के लिए और हम खा रहे थे, खाना खा रहे थे। खाना जो खा रहे थे तो इधर से आग का अथी हुआ तो हमको क्या लगी शायद गाड़ी से तो नहीं आग लग गई।
उठ के खड़े होकर देख रहे हैं तो गाड़ी से नहीं है तो बाल्टी में मेरा पानी था, इसकी बहू जो है सो ऊपर चली गई छत पर इसको उठाने के लिए। उठाई, उसके बाद ऊपर से देख रही है तो बोतल में आग लगा हुआ है और हम जो है उस आग को बुता रहे हैं। हम बुता दिया आग को पानी से, आग बुत गया बेटा। लेकिन उसके बाद जो है सब उतर के आए नीचे से ऊपर देख कर नीचे लोग उतरे हैं। उसके बाद जो तुमको बर मैंने घूमते हैं उसमें वर्दी में, उन लोग को फ़ोन किया ये नीरज थाना हाँ पुलिस वाले को। वो फ़ोन किया, वो लोग भी आकर देखे सुने तो हम दरवाज़ा, तब दरवाज़ा खोला। है ना क्या कि हम ताला बंद कर देते जब से बाइक का चोरी हुआ है तब से ताला बंद करते हैं बाबू हम। नहीं तो कहली जंजीर लगा देते थे कि कौन चोरी करेगा। क्या कि हमको किसी से दुश्मनी नहीं है। हम है चाहे इसको तो और किसी से कोई ज़रूरत नहीं है। समझे ना? क्या कि किस समय क्या घर में क्या हो रहा है सो तो इनको पते नहीं रहता है। और बाहरी समाचार से इनको क्या मतलब? हम लोग भी कहते नहीं है बउआ। काहे कि देखिए आप लोग का खुद दिमाग बाहरी झंझट बात है। घर का झंझट क्या कहा जाए, समाज का झंझट क्या कहा, और बेटा लोग हैं
तो क्या लगा कुछ एहसास हुआ था किसी ने लगाया कुछ देखा था क्या?
बुआ, लेकिन कोई बाहर वाला ही आग लगाया है ये, समझे ना? अब कौन लगाया कैसे कहे बेटा?
क्या ऐसा कुछ नज़र आया पेट्रोल था डीजल दिख रहा था?
हाँ वही बोतल है, वो देखो बोतल भी है यहाँ पर, देखो उसका ढक्कन है। एक तिल्ली जो था सिलाई का सो मेरे अंदर में था, अंदर में तल मिला है तो हम बाहर कर सुबह में बाहर फेंक दिया बेटा।
तो इसके पहले भी घटना हुई थी आग लगाने की आपके घर में?
हाँ एक बार आग लगी थी तो उधर से आग लगी थी मेरे उधर रूम में, समझे ना? तो ऊपर ही रूम में आग लगा, लेकिन उसमें भी हम थे, खाना बन रहा था तो बाहर आके देख रहे हैं तो आग लग रहा है। जल्दी जल्दी पुकारा बेटा, ये नहीं था, नीरज नहीं था, बाद में आया, मेरा छोटा बेटा और था, इससे बड़ा भाई था वो था, उसको बुलाया, जल्दी जल्दी बुताया गया। और पोता थे, बड़े बेटा थे, दोनों पोता सब मेरा था, सब बुताया उताया, आग बुता बेटा।
अगर लगता है ये आग नहीं देख पाते हैं तो बड़ी घटना हो जाती बगल में।
हम्म हाँ बहुत सब बेटा सब सूते के सूते ही रह जाते हैं, हम लोग पूरे परिवार सो जाते हैं। कहे कि देखिए दो गाड़ी, यहाँ सिलेंडर, चौके में सिलेंडर, चार सिलेंडर इधर, चार सिलेंडर वहाँ है, चौके में भी है, सो देख लीजिए आप लोग। हाँ यहाँ पर देखिए बिजली का ही पर मेरा बोर्ड है, इसमें तो आग लगता ही, तो तो आग थमता नहीं ना बेटा है, वो तो हम सबको ले ही डूबता। बाहर वाले जाने क्या, जब बुत गया तो हम एक दो आदमी को कहा कि अरे सुबह होता और जब पानी के लिए हल्ला करता तो सोचता कि सब जल के मरे पड़े हैं, पानी कौन खोलता।
मुझे तो लगता है कि कोई ये भाई गुंडा तबका ही है ना व्यक्ति होगा जिसको कि भाई हमारे खबरों से या भाई हमसे कुछ नाराज़गी होगी। हमको किसी से नाराज़गी नहीं है, लेकिन कोई ऐसा है जो कि हमको और भाई परिवार को है ना जान से मारना चाहता है, यही हमारा कहना है। अब इसको भाई पुलिस भाई देखे है ना और ये जांच करे है ना निष्पक्ष।
इसके पहले भी आप पर इस तरह का कुछ हो चुका है क्या? क्या क्या हुआ है?
हाँ, इससे पहले हमारे मतलब है ना एक जनवरी को है ना हमारी बाइक चोरी हो गई थी उसी जगह से है ना, घर के अंदर से है ना। उसमें पुलिस मतलब भाई नहीं कुछ कर पाई भाई, बरामद है ना भाई हुई है ना, दूर से है ना बाइक है ना। इससे पहले भी है ना एक बार शॉर्ट सर्किट या क्या करके है ना ऊपर वाले रूम में है ना ये लग गया था आग। और उसके बाद 2000 है ना ये है ना उन्नीस में कुछ मतलब है ना ये उड़ा था भाई, मतलब भाई रूमर उड़ा था कि भाई हमारे ऊपर जानलेवा हमला करने के लिए गोली चलाया गया था, लेकिन वो गोली एक दूसरे आदमी को लग गया, चूँकि है ना उसी बगल से हम है ना उस दिन लौटने वाले थे, वहाँ है ना एक है ना युवक की हत्या हुई थी। अब कौन लोग हैं ना इसके पीछे?
उसमें सुरक्षा भी मिला था आपको?
हाँ, सुरक्षा मिला था है ना, दो दो बॉडीगार्ड है ना उसमें ये चेंज हुए थे ना हमारे साथ है ना, थे बॉडीगार्ड। उसके बाद उसको हमने भाई ये कर दिया, हटा दिया है ना, मुझे नहीं लगा कि है ना ये है।
रात की घटना को आप किस तरह से देखते हैं? क्या हुआ था रात में?
रात में तो पूरी तरह ये था कि पूरे परिवार को सोते हुए है ना अवस्था में एकदम जला के मार देना ना। अपराधी को ये नहीं मालूम था कि हम लोग जगह रहते हैं, हमारी माँ जगी रहती है ना, उसको तो है ना ये था है ना उम्मीद कि अगर हम लोग यहाँ पर लगाएंगे है ना इसी साइड लगाएंगे आग तो इसी साइड ये लोग रहते हैं और पूरी तरह सिलेंडर गाड़ी वगैरह भ्रष्ट हो जाएगा, ये लोग जल करके है ना मर जाएंगे ना। तो यही साजिश थी ना पूरी।
पुलिस को आपने सूचना दिया है लिखित कार्रवाई के लिए?
पुलिस को हमने है ना सूचना दी, पुलिस जो है पहुँचे, उसके बाद है ना पुलिस ने हमको कहा है ना यहाँ के जो है कोतवाली के इंचार्ज, उन्होंने कहा कि मैं सुबह आकर के है ना आपसे है ना फिर बात करता हूँ और मैं जांच करके है ना ये करूँगा, लेकिन अभी तक नहीं आया, उन्हीं का हम वेट कर रहे हैं। और मुझे लगता है कि जा कर के वहाँ इस चीज़ को मैं जा कर के लिख कर दे रहा हूँ।
विभिन्न माध्यमों से हमें भी ऐसी सूचना प्राप्त हुई है कि दरभंगा में एक दैनिक अखबार के पत्रकार को जिंदा जलाकर मार देने की कोशिश की गई है। इसकी web journalist association of India और बिहार प्रेस मेंस यूनियन की तरफ से मैं कड़ी निंदा करता हूं और साथ ही दरभंगा के एसएसपी काफ़ी सुलझे हुए प्रशासनिक अधिकारी हैं, मैं उनसे मांग करता हूं कि इसके पीछे जो भी अपराधी हैं, जो भी तत्व हैं, उन्हें बाहर लाया जाए और सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। अगर ऐसा नहीं हुआ तो हमारा संघ, हमारा संगठन सरकार से सरकार से हमारा डेलीगेट जाकर मिलेगा और हम आंदोलन को बाध्य होंगे।